आपका मिठा खाने का मनों और आप मार्केट भी नहीं जाना चाते तो ये रेशिपी आपके लिए हलो फ्रेंट्स मैं सुसी है आज की वीडियो में आप सब का स्वागत करते हूं आज हम बहुती, तेस्टी और यम्मी से बर्फी बनाएंगे सिर्फ ब्रेड से जिया दोस्तों आपने बिलकुल सही सुना सिर्फ 6 ब्रेड पीज से बनाएंगे हम 1 किलो मिठाई बाजार में 300 रुपए किलो मिलने वाले मिठाई को हम सिर्फ 50 रुपए और गर के इंग्रेडियन्ट से ही त्यार करें तो चलिए अब हम इसे बनाना शुरू करते हैं सबसे पहले हमें एक मिक्सर गरेंडर में लगबग एक कडोरी चीनी लेंगे इसके साथ ही हम 4-5 हरी रलाज Te appreciate डालेंगे और इसका एक बिलकुल fine powder त्यार करेंगे देखे फ्रेंट्स हमने चीनी को पीछ लिया और उसका बारीक powder त्यार कर लिया है بिलकुल इस तरह का बारीक powder त्यार करना है पाउडर को हम साइड में रख लेंगे और ब्रेड के सलाइस त्यार करेंगे इसके ब्राउन पारट है इनको अलग करके ब्रेड के छोटे छोटे टुकडे करके मिकसर गरेंडर में डाल लेंगे ब्रेड के जो ब्राउन पार्ट से इनकी भी बहुती टेस्टी और स्वाधिश्ट मिठाई बनती है उसकी रेसिपी भी मैं इसके साथ ही बताऊंगे तो आप वीडियो के अंत्तक बने रहना हमने सबी ब्रेड सलाइस को तोड़कर इस मिकसर जार में डाल दिया है अब इसका भी पाउडर तैयार कर लेंगे देखे हमारा बहुती बारिक सा ब्रेड क्रंच बनकर बिल्कुल तैयार हो गया है हमें बिल्कुल इसी तरह का ब्रेड पाउडर तैयार करना है बिल्कुल बारिक नहीं करना है बस इसी तरह सा क्रंची रखना है हम इस ब्रेड पाउडर को सुगर वाले पाउडर में डाल देंगे डालने के बाद आप इसी अच्छे से मिला लीजिए इसके साथ हम इसमें एक कप मिलक पाउडर एड़ करेंगे मिलक पाउडर डालने से इसका बहुत ही क्रीमी टेस्ट आता है और यह बहुत ही टेस्टी बनती है इसके साथ ही हम ग्रेंड की अवा नारियल भी डालेंगे अभी इसमें एक में इंग्रेडियन डालना बाकी रहा गया है वह है फ्रेस मलाई जो हमें मावा वाला टेस्ट देगी इसी टेस्ट करने के बाद कोई बताई नहीं पाएगा किसे ह इसमें एक से दो समच गी भी एड़ कर सकते हैं मैंने यह गी का यूद बिल्कुल नहीं किया है बगेर गी के भी बहुत ही टेस्टी बन जाती है यानि इस बर्फी के लिए नहीं आपको मावा की जरूरता और नहीं गी की अब हम एक बर्फी वाले ट्रेलेंगे और उसमें बटर पेपर लगाकर उसे घी से ग्रीज कर लेंगे अगर आपके बटर पेपर नहीं है तो आप इसे ऐसे ही डाल वे भी बटर आसानी निकल जाता है ईक्ज़ SIM करेंगे बेटर को इसके अंदर डाल कर आपको सेंचुला की मदद से इसी तरह से सेट करना यह लगबग एक गंटे में सेट हो जाती है अब हम इसे ट्रे में से बाहर निकाल लेंगे और उस पर जो बटर पेपर चिपका हुए उसे अलग कर लेंगे इसके साथ हम इसे थोड़ा सा डेकोरेट करेंगे बिल्कुल मार्केट वाला लुक देने के लिए इस पर चांदी का वरक डालने के साथ थोड़े से ड्राइफूट भी एड़ करेंगे यहां मैंने इसे डेकोरेट करने के लिए थोड़ी से कटे हुए बादाम, थोड़ी से काजू और थोड़ी से पिस्ता कतरनली है चांदीवर को ड्राइफूट डालने के बाद हम इसे पिसेज में कट कर लेंगे पिसेज आप अपने पसंद के कोर्डिंग छोटे या बड़े कर सकते हो आप चाहें तो इसे बरसी की सेप में भी काट सकते हो देखिये देखने में लग रही है नम बिलकुल मार्केट वाले मावा बरसी तो आप इस रेसिपी को एक बार जरूर ट्राइ कीजिए मुझे कोमेंट करके जरूर बताइए कि आपको मेरे रेसिपी कैसी लगी अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो प्लीज सस्क्राइब कर लीजिए बेल आइकन प्रेस कर लीजिए ताकि एसी टेस्टी और या मिसी वीडियो की नोटिकेशन सबसे पहले आप तक पहुंचे